मार्केट का सेंटिमेंट इस समय काफ़ी ज़्यादा डाउन है क्योंकि मार्केट बहुत ज़्यादा डाउन है और मार्केट ये डाउन अब भी नहीं, काफ़ी समय से डाउन चल रही है और धीरे धीरे डाउन की तरफ ही देखने को मिल रही है। हर एक सुबह, हर एक नए दिन हम लोग को मार्केट डाउन में देखने को मिलती है। बट कुछ चीज़ें हैं जो आपके साथ हम शेयर करना चाहते हैं इस समय, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और उनको जानकर आपको काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट आएगा crypto में। कि सबसे पहली बात तो ये कि जो भी मार्केट में अपना फ्यूचर बनाने का समय होता है वो समय ये होता है जो मार्केट जब डिप में होती है, क्योंकि जब आप यहाँ पर अपना अपने टोकन्स, अपनी एसेट, अपने टोकन को, अपने स्टॉक को बाय करते हैं तो आपका जो फ्यूचर में जब ये इन टोकन्स का, कॉइन्स का प्राइस बढ़ता है तो आपको यही मार्केट कलेक्ट करने को मौका देती है प्रॉफिट। तो ये सिंपल सा नियम है कि अभी जब ये मार्केट गिर रही है तो इस समय आपको फ्यूचर बनाने का मौका मिलता है। खैर, अब हम लोग बात करते हैं मार्केट में जो Situation चल रहा है वो तो डाउन चल रहा है, सेंटीमेंट भी डाउन है, तो अब नेक्स्ट क्या होना है। एक तारीख से जो भी इंडियन हमारे एक्सचेंज है उनमें one percent T D S implement होना है। जो भी इंडियन एक्सचेंज है, वजीर कॉइन डी सी, कॉइन स्विच को बिट पी एन एस, ये जो भी इंडियन अपने एक्सचेंज है उसमें टी डी एस इंप्लीमेंट होगा। तो ये एक तारीख से स्टार्ट होने वाला है कल से। और कल crypto के लिए ये एक बुरा दिन भी कह सकते हो, क्योंकि जो ये टी डी एस है, ये टी डी एस ज़्यादा है, क्योंकि इसका मकसद आ, मतलब ये नहीं कि गवर्नमेंट को एक एक मैसेज जाए, एक इंटीमेशन जाए कि आपने क्या सेल किया। जब जब आप अब उसे सेल करेंगे एक तारीख से अपने इंडियन एक्सचेंज में, तो उसमें क्या होगा, आपका वन परसेंट टी डी एस कटेगा और गवर्नमेंट को ये मैसेज जाएगा कि हाँ इन्होंने इतनी एसेट अपनी बेची है, तो इसलिए टी डी एस इंप्लीमेंट किया गया। इस हिसाब से आपका थर्टी परसेंट टैक्स कैलकुलेट होता रहेगा। अब बाकी मार्केट में इस समय चल क्या रहा है, मार्केट में इस समय लोगों का दो मकसद चल रहे हैं। एक पहला कि मार्केट और ज़्यादा डाउन जाए तो हम लोग बाइंग करें, या मार्केट में कुछ धीरे धीरे लोग डीसीए कर रहे हैं। इसका जीता जाता एग्जाम्पल ये है कि आज की तारीख में जो बीएनबी है वो नंबर पाँच पर जा चुका है, जो कि नंबर तीन पर रहता है मोस्टली। यूएसडीटी और यूएसडीसी जो स्टेबल कॉइन है वो आज की तारीख में उनकी मार्केट कैप ज़्यादा हो चुकी है। यानी इसका मतलब ये है कि लोगों के पास मार्केट में जो यूएसडीटी है वो ज़्यादा है, जो स्टेबल कॉइन है वो ज़्यादा है। वो इसलिए ज़्यादा है क्योंकि लोगों को बाइंग करनी है डिप में, तो लोग इस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं और कुछ कुछ लोग डिप में बाई भी कर रहे हैं। तो ये Situation हुई दूसरी जो मार्केट का सेंटिमेंट चल रहा है इस समय। बाकी अब हम लोग बात करते हैं कि इस समय लोगों को ट्रेड कौन सा बेस्ट रहेगा। जो लोग crypto में अभी अभी जुड़े हैं, नए ट्रेडर हैं, उनके लिए क्या बेस्ट सलाह है हमारी। तो उनके लिए यही हमारी सलाह है कि देखिए जो भी अभी टी डी एस इंप्लीमेंट होगा कल से, तो उनके लिए अभी कोई टेंशन इसलिए नहीं क्योंकि हम लोगों को बाय करना है आज। सपोज आज हम बाय करेंगे तो हमको टी डी एस टैक्स तब देना है जब हम सेल करेंगे। हाँ, माइंड में रखना है कि वन परसेंट टी डी एस हमारा कटेगा जब हम सेल करेंगे। बाइंग पर कोई अभी टैक्स नहीं है, जो भी एक्सचेंज में डिपॉजिट हो रहा है उस पर भी कोई ट्रांजेक्शन चार्ज नहीं है, सिर्फ आपका जब आप सेल करेंगे, यानी जब आप एंट्री ले रहे हैं कोई चार्जेस नहीं है। तो अगर हम लॉन्ग टर्म के लिए सिंपल अपनी ट्रेडिंग करेंगे और सिंपल डीसीए करेंगे, लॉन्ग टर्म के लिए होल्डिंग करेंगे, तो टेंशन अभी भी कुछ ज़्यादा नहीं है। और अगर हम बात करें उन लोगों के बारे में जो अभी भी मार्केट डाउन है और उनका पोर्टफोलियो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो चुका है। मतलब लोगों ने तब बाइंग किया था जब मार्केट 58 पर था, 45 पे था और इथेरियम 3000 पे था, 3500 पे, क्योंकि आज की तारीख में मार्केट काफ़ी ज़्यादा डाउन है। तो उन लोगों का जिनका अभी लॉस में चल रहा है सिक्सटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट, तो उन लोगों के लिए मैं एक मैसेज यहाँ से यही देना चाहता हूँ कि देखिए हर एक पेन का, हर एक दर्द का अंत होता है, तो इसका भी होगा। मार्केट अभी डिप में एक बार जब यहाँ से बॉटम मिल जाएगा, या बॉटम मतलब जो भी क्रैश हो रही है उसके बाद से जहाँ पर रुकेगा, जिस समय वापस से ये रिकवर करना स्टार्ट हो करेगा तो बहुत तेज़ी से मार्केट अपना crypto करेंसी रिकवर करता है। तो उस समय जो भी आपका प्रॉफिट लॉस है वो प्रॉफिट में आराम से कन्वर्ट होगा। तो बस सिर्फ उम्मीद बांधनी है और अभी Situation थोड़ी सी ख़राब है और जल्द ही बेहतर होगी। तो उस समय के लिए हम लोग को अभी जो फ्यूचर बनाना है, जो मैंने स्टार्टिंग किया था, यही कि ये फ्यूचर बनाने का समय है। कुछ भी बाइंग करने का अगर आपके पास कैपेसिटी बनती है, कुछ भी बिना किसी से उधार लिए, बिना किसी से मांगे, तो आप बाइंग कर सकते हैं, क्योंकि ये जो अपॉर्चुनिटी चल रही है बाइंग की चल रही है, इसी से हमारा फ्यूचर बिल्ड होगा तब जब मार्केट अप में जाएगी। अब बात करते हैं मार्केट में अगर हम कुछ बाइंग करना चाहते हैं तो किस तरीके से हम अपने टोकन्स कॉइन को चुनें। तो देखिए यहाँ पर जो कॉइन गेको, कॉइन मार्केट कैप जो हमारी वेबसाइट है जो कि टोकन्स के बारे में डिटेल बताती है, तो उनमें यहाँ पर उस सीक्वेंस में ये सारे टोकन्स की लिस्ट होती है जिनकी मार्केट कैप ज़्यादा है। सबसे ज़्यादा जिसकी मार्केट कैप है वो है बिटकॉइन, इसलिए वो नंबर वन पर है। नंबर टू पर जो है उसका नाम है इथेरियम, क्योंकि इसकी मार्केट कैप बिटकॉइन के बाद नंबर टू पर है, इसलिए नंबर टू पर है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें बिल्कुल उसी सीक्वेंस में लगी हुई हैं कि जिस सीक्वेंस में उनकी मार्केट कैप है। तो कोई भी टोकन आपको चुनना है तो यहाँ नंबर वन से लेकर नंबर फिफ्टी, नंबर ट्वेंटी, क्योंकि मार्केट बहुत ज़्यादा डिप में है, तो सबसे पहले वो सारे टोकन आप उठाइए जो बहुत ज़्यादा जिनकी मार्केट कैप है। फंडामेंटल का मतलब जिनकी मार्केट कैप अच्छी है, जिन लोगों जिनमें टोकन्स लोगों ने ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया, और काफ़ी सारी वीडियोज़ में हम लोगों ने इसके बारे में शेयर किया। और अगर अभी भी आप जानना चाहते हैं कौन से कॉइन इस समय बाय किए जाएँ तो ऊपर आई बटन में वीडियो है, उसको आप देख सकते हैं। और इस तरीके से मार्केट कैप आप देख सकते हैं। बाकी अगर हम बात करें मीम कॉइन की, तो मीम कॉइन का देखिए मार्केट कैप अगर हम देखने जाएंगे तो बहुत ज़्यादा कम होगा। तो इस वजह से आपको जो नए मीम कॉइन आ रहे हैं उनको सिर्फ इवेंट बेस पर ही बाय करना है। अगर कोई मीम कॉइन आपको बाय करने का मन हो रहा है तो सिर्फ इवेंट बेस पर, जैसे ही उसका इवेंट ख़त्म होने वाला हुआ उससे पहले आप सेल कर अपना प्रॉफिट लेकर किनारे हो जाए। किसी भी मीम कॉइन को इस समय लॉन्ग टर्म होल्ड करने का कोई भी फ़ायदा नहीं है, क्योंकि जितनी भी चीज़ें आपको करनी है वो सब मोस्ट फंडामेंटल कॉइन में करनी है इस समय, क्योंकि मार्केट बहुत ज़्यादा डाउन में है। और जब डिस्काउंट में सारी चीज़ें अच्छी मिल रही हैं तो सबसे पहले अच्छी चीज़ें लें, उसके बाद बाकी सारी चीज़ों की बारी आएगी। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी। छोटी सी अपडेट थी हमारी तरफ से आप लोग के लिए। अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। स्कैमर से बच के रहिए, क्योंकि स्कैमर इस समय बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, उनसे बहुत ज़्यादा लोग परेशान हो रहे हैं, तो स्कैमर से बच के रहिए। Thank you so much video देखने के लिए।